हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में career Bhai में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि एक storekeeper की salary kitni होनी चाहिए। तो दोस्तों बाकायदा आपको जो है वो एक जॉब सर्चिंग वेबसाइट के ऊपर मैं लेके चलूँगा और आपको दिखाऊंगा कि एक storekeeper के लिए आ, किस तरीके की जो है वो रिक्वायरमेंट्स आ रही हैं और उनको कितनी सैलरीज वहाँ पर ऑफ़र की जा रही है। और हम लोकेशंस को जो है वो चेंज करके भी देखेंगे और देखेंगे कि क्या लोकेशन वाइज इसमें कुछ बदलाव आता है या नहीं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको यहाँ पर storekeeper से रिलेटेड और वीडियोस देखने हैं, जैसे कि इनके इंटरव्यू में कौन से सवाल पूछे जाते हैं, इनके लिए कौन से स्किल्स रिक्वायर्ड होते हैं, इनकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं, तो इन सभी के लिए मैंने वीडियोस बना करके रखे हैं। आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उनको भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए चलते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने Storekeeper जॉब्स जो हैं वो दिल्ली के अंदर सर्च कर लिए हैं हमेशा की तरह। तो दिल्ली से शुरुआत करेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए storekeeper की पहली ही आ गई है, बीस से पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ देने के लिए तैयार हैं। थोड़ी से अगर इनके रिक्वायरमेंट्स देखे जाएं तो फ़िलहाल इन्होंने आ, कितने साल का एक्सपीरियंस चाहिए वगैरह ऐसा तो कुछ है नहीं, लेकिन salary अच्छी खासी ऑफ़र की गई है। यहाँ पर देखिए पंद्रह हज़ार का भी यहाँ पर एक आया हुआ है रिक्वायरमेंट, लेकिन इनको दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा। तो ये देखिए यहाँ पर दो लाख से लेकर के तीन लाख साठ हज़ार रुपये पर ईयर का भी ऑफ़र है, यानी कि तकरीबन मैक्सिमम तीस पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ मिलेंगे। यहाँ पर देखिए store keeper store in charge तो एक लाख अस्सी हज़ार से लेकर के दो लाख बीस हज़ार के बीच में मिल सकते हैं, यानी कि तकरीबन दस हज़ार से लेकर के पंद्रह अठारह हज़ार तक। यहाँ पर इन्वेंट्री एग्जीक्यूटिव तो ये देखिए डेढ़ लाख से लेकर के दो लाख पचास हज़ार, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस हज़ार रुपये यहाँ पर मिल सकते हैं, बीस इक्कीस हज़ार। ये store keeper एग्जीक्यूटिव पचास हज़ार रुपये से लेकर के दो लाख रुपए पर ईयर ऑफ़र किए जा रहे हैं। तो अब दिल्ली के जॉब जो हैं वो हमने देख लिए। अब थोड़ा सा हम इसको चेंज करके देखते हैं। आ, इसको हम आ, डालते हैं यहाँ पर जमशेदपुर झारखंड। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर storekeeper बारह से अठारह हज़ार रुपये पर मंथ ऑफरिंग है। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही मिल पाया है। अगर हम कोलकाता देखें, यहाँ पर देखिए दस हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ ऑफ़र है।
यहाँ पर और थोड़ा सा नीचे जाएं तो देखिए ये दस हज़ार की भी ऑफरिंग है। तो यहाँ पर देखिए लॉजिस्टिक्स एंड storekeeper बारह से पंद्रह हज़ार रुपये, तो यहाँ पर भी इतने ही हैं। यहाँ से मैं अगर मुंबई लोकेशन डाल दूँ तो ये देखिए storekeeper टेक्नीशियन पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ देने के लिए तैयार हैं। ये देखिए ये दो लाख से लेकर के दो लाख पचास हज़ार रुपये पर ईयर, यानी कि मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये यहाँ पर मिल जाएंगे। ये स्टोर मैनेजर मेडिकल पच्चीस से तीस हज़ार रुपये की ऑफ़र है। तो इसको एक लोकेशन हम आखिरी और एक चेक कर लेते हैं बेंगलोर की। तो ये देखिए ये storekeeper नौ हज़ार से लेकर के सोलह हज़ार रुपये तक ऑफरिंग है अभी। ये storekeeper बारह हज़ार रुपये पर मंथ का ऑफ़र है। और फिर बाकी के आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक आध अगर हम और चेंज करके देखें लोकेशन को, मे बी यहाँ पर हम डालें भोपाल जैसे शहर को, तो भोपाल के अंदर ज़्यादा कुछ दिख नहीं रहा है। तो यहाँ पर एक लास्ट डेस्टिनेशन हम चूज़ करके देखेंगे यहाँ पर। चलिए उसको हम कर लेते हैं चंडीगढ़ और यहाँ पर फाइंड जॉब्स कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए laboratory attendant grade two store keeper, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी salary जो है वो आपको देखने को मिल सकती है, एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ। ये नॉर्मल storekeeper है, यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ की ऑफ़र है। यहाँ पर देखिए पंद्रह से बीस हज़ार रुपये, ये दस से तेरह हज़ार रुपये। यहाँ पर देखिए ये storekeeper फ्रेशर की भी यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, आठ से बारह हज़ार रुपये देने के लिए तैयार हैं। तो दोस्तों एक अगर मैं आपको रेंज बताने की कोशिश करूँ तो सबसे कम जो हमने देखा वो था नौ हज़ार रुपये, या यहाँ पर जो लास्ट हमने देखा आठ हज़ार रुपये। तो सबसे कम हमने देखा है आठ हज़ार रुपये और सबसे ज़्यादा जो हमने देखा है वो है ये एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये। लेकिन इनको एक्चुअली लैबोरेटरी अटेंडेंट चाहिए, storekeeper बाद में आता है। तो यहाँ पर आप कॉमा देख सकते हैं, तो लैबोरेटरी अटेंड अटेंडेंट की हो सकता है ये salary हो, storekeeper के लिए अलग salary हो। लेकिन अगर एक रेंज बताने की कोशिश करूँ तो आठ हज़ार से लेकर के मैक्सिमम, अ, यहाँ पर पैंतीस हज़ार रुपये की हमने जो है वो, अ, ऑफ़र देखी है। तो आठ हज़ार से लेकर के पैंतीस हज़ार ये एक बैंड लेकर के आप चल सकते हैं, ये एक रेंज लेकर के हम चल सकते हैं एक storekeeper के जॉब के लिए। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है, तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।